हेलो बच्चों, तो हम अपनी PYQ series में आज आपके लिए probability का एक क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो कि एडवांस 2023 में आया था। एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। क्वेश्चन क्या था, चलिए हम फास्ट पढ़ लेते हैं। Let X be the set of all five digit numbers formed using 1 2 2 2 4 4 0। ठीक है, एग्जाम्पल्स दिए हैं हमें कि 2 2 2 4 0 is in X while 0 2 2 4 4 and 4 4 4 2 2 are not in X. ठीक है भाई, suppose that each element of X has an equal chances of being chosen. ठीक है, इक्वल probability है हर एलिमेंट को चूज करने की। Let P be the conditional probability that an element chosen at random is a multiple of 20. Okay, given that it is a multiple of 5. Okay, है ना, तो हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है 38p की। तो सिंपली क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मेरे को ये क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जो डिजिट्स दे रखी है 1 2 2 2 4 4 0, है ना, इसमें जो x आ रहे हैं वो जो x है वो क्या होने चाहिए, मल्टीपल ऑफ 5 होने चाहिए। ठीक है, तो first I have to find the multiples of 5, okay, and the 5 digit numbers बनाने हैं। उसके बाद में वो जो गिवन जो 5 डिजिट नंबर्स आ जाएंगे मेरे पास में से, उसमें से वो उन नंबर्स की probability निकालनी है जो कि 20 के मल्टीपल्स होंगे। ठीक है, है ना। तो चलिए सॉल्व करते हैं हम लोग इसको। तो पहले हम लोग अपने डिजिट्स लिख लेते हैं जो गिवन डिजिट्स थी हमारे पास में। गिवन डिजिट्स थी बेटा 1 2 2 2 4 4 0, okay, and 5 digit number बनाना था and that should be multiple of 5। ठीक है, तो हमने पहले बना दिया कि जो नंबर्स है मल्टीपल ऑफ 5, पहले हम ये वाले बना लेते हैं, है ना, और 5 डिजिट नंबर्स बनाने हैं तो केसेस तो बनेंगे ही। ठीक है, तो हम लोग केसेस बना लेते हैं। फर्स्ट केस 5 डिजिट बनाना है मुझे, ओके। अब मल्टीपल ऑफ 5 है तो इसका मतलब है कि लास्ट प्लेस पे 0 तो आना ही चाहिए, 0 हमने फिक्स कर दिया। ठीक है, अब फर्स्ट केस में मैं बनाती हूँ ये जो 4 डिजिट्स ये कौन सी आ सकती हैं, ये, ये आ सकती है मैक्सिमम एलाइक से स्टार्ट करते हैं हम, 3 2 ले लेते हैं हम लोग मैक्सिमम एलाइक और एक 1 ले लेते हैं। एक केस ये बन गया, है ना। सेकंड केस क्या बन सकता है, हम पहले केसेस बना लेते हैं अपने। ठीक है, हमारा सेकंड केस बन सकता है 3 2 1 4, ओके। थर्ड केस क्या बन सकता है हमारे पास में, थर्ड केस बन सकता है, अब मैंने मैक्सिमम एलाइक यानी 3 एलाइक वाला केस ले लिया है, अब मैं 2 एलाइक्स वाले ले लेती हूँ, 2 2 4 4, ये बन सकता है, है ना। 0 तो मेरा फिक्स ही है, ओके। फोर्थ नेक्स्ट केस क्या बन सकता है मेरा, भाई टू टू फोर फोर बन गया है तो भाई टू टू फोर वन बना लो, है ना, ठीक है। अब एक केस और बनेगा हमारे पास में, उसको फिफ्थ केस को हम यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। फिफ्थ केस क्या बनेगा कि भाई जब आपने टू टू वाले सारे केसेस ले लिए हैं तो फोर फोर वाला भी ले लो, दो फोर आ सकते हैं ना, ठीक है। तो अब मेरे को नंबर्स बनाने हैं, टोटल नंबर, ये तो हमने डिजिट्स लिए हैं ना, अब इनका अरेंजमेंट भी होगा तो टोटल नंबर्स भी बनेंगे, तो जो टोटल नंबर्स क्या बनेंगे वो हम यहाँ ले लेते हैं, ठीक है, वो हम नंबर्स लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, इनका अरेंजमेंट करना है मुझे, फोर डिजिट्स हैं, उनका अरेंजमेंट करना है, तो फोर फैक्टोरियल अपॉन थ्री फैक्टोरियल, क्योंकि तीन अलाइक थे। यहां पर भी क्या बना, फोर फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल फोर। यहां पर क्या हुआ, four factorial two factorial two factorial, that is कितना हो गया हमारे पास में सिक्स। यहां पर क्या हुआ मेरे पास में फोर फैक्टोरियल एंड, क्योंकि टू टू दो बार आ रहे हैं, टू अलेक्स है, टू फैक्टोरियल दैट इज हो गया ट्वेल्व। एंड यहां पर हुआ four factorial and again two factorial that is twelve. तो भाई टोटल यहां नंबर्स कितने बने, टोटल नंबर्स है ना, टोटल नंबर कौन से हैं जो फाइव से फाइव के मल्टीपल्स हैं, तो कितने हो गए भाई, काउंट कर लेते हैं हम लोग, four plus four plus six twelve plus twelve, ठीक है, तो ये हो गए हमारे पास में थर्टी एट। ओके, तो ये तो आ गए मेरे पास में जो फाइव के मल्टीपल्स हैं, है ना, ये तो गिवन कंडीशन आ गई। अब इन थर्टी एट नंबर्स में से मुझे वो नंबर चाहिए जो ट्वेंटी के मल्टीपल्स हो, ठीक है, तो अब भाई वो भी निकालना पड़ेगा मुझे ट्वेंटी के मल्टीपल्स, तो वो भी बनाते हैं हम लोग, ठीक है। अब उन थर्टी एट नंबर्स में से आप खुद थॉट दो कि मैं वो नंबर्स बनाऊं जो ट्वेंटी के मल्टीपल्स हैं, तो वो तो बहुत टीडियस जॉब हो जाएगा। तो मैंने ना थोड़ा सा दिमाग लगाया कि मैंने कहा वो नंबर्स बना लेते हैं जो ट्वेंटी के मल्टीपल्स नहीं हो, है ना। मैंने कहा कि भाई numbers that are divisible by five but not divisible by twenty one. Divisible हो या मल्टीपल हो, बात एक ही रहेगी, ओके, ठीक है। अब डिजिट्स मेरे पास में वही थी, डिजिट्स मेरे माइंड में है कि डिजिट्स क्या थी भाई, डिजिट्स अपने पास में थी कि two two four one four four one zero, ये थी, है ना, और फाइव डिजिट नंबर बनाना था।
अब जो ट्वेंटी से ट्वेंटी के मल्टीपल्स नहीं है, ट्वेंटी के डिविजिबल नहीं है, इसका मतलब वो फाइव के तो हो रहे हैं, इसका मतलब वो फोर के मल्टीपल्स नहीं होने चाहिए। अब फोर के मल्टीपल्स कौन नहीं होते? जो लास्ट टू प्लेसेस पे जो फोर से डिविजिबल नहीं होते, मतलब कोई भी नंबर होता है उसकी जो लास्ट टू प्लेसेस होती हैं वो दो नंबर मेरे फाइव फोर से मल्टीपल्स नहीं होने चाहिए। अब वो केसेस क्या होंगे, चलिए वो बना लेते हैं हम लोग, है ना, इसमें भी केसेस बनाने पड़ेंगे मुझे। अब भाई ये फाइव से मल्टीपल था तो जीरो तो लास्ट प्लेस पर है। अब मुझे इस नंबर को, यानी कि जो टेंथ प्लेस पे नंबर है उसमें एक नंबर ऐसा लेना है जो कि फोर से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या लूंगी यहाँ पे, वन को ले सकती हूँ, यानी ये दो नंबर मेरे फिक्स हो गए हैं, ठीक है। अब बाकी ये तीन प्लेसेस पे नंबर चाहिए। अब ये केसेस कैसे हो सकते हैं, टू आ सकता है, टू आ सकता है, टू आ सकता है। ये केस बनाए हैं, इनका अरेंजमेंट नंबर अभी हम बनाएंगे, है ना। सेकंड वन एंड जीरो तो फिक्स है मेरे पास में, है ना, ये फिक्स है, ये नहीं अरेंज होंगे, ठीक है। अब क्या हो सकता है, टू टू फोर हो सकता है। थर्ड वन जीरो फिक्स है, है ना, यहां पर, यहां क्या हो सकता है मेरे पास में, फोर फोर टू भी हो सकता है, ठीक है। अब ये नंबर्स भी बना सकते हैं, नंबर्स का मतलब इनका अरेंजमेंट। अब ये अरेंज कौन हो रहे हैं, ये स्टार्टिंग के थ्री डिजिट्स ये अरेंज हो रही हैं, ठीक है। तो ये भाई तीन अलाइक हैं, तो हम वैसे इसको जनरली लिखे तो three factorial upon three factorial यानी वन हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, three factorial upon two factorial three हो रहा है। यहां पर क्या हो रहा है, three factorial upon two factorial, यहां भी थ्री हो रहा है। तो ये टोटल कौन बने, कितने बन गए ये टोटल, सेवन बन गए, ओके। तो ये सेवन ऐसे थे जो कि ट्वेंटी के मल्टीपल या ट्वेंटी के डिविजिबल नहीं थे, है ना, ये नहीं थे मेरे पास में, ठीक है। मुझे कौन क्या पूछा गया था, मुझसे पूछा गया था रिक्वायर्ड probability क्या थी कि गिवन थे फाइव के मल्टीपल्स, है ना, उसमें से वो निकालने थे जो ट्वेंटी के मल्टीपल्स हैं, ठीक है। तो मेरी रिक्वायर्ड probability क्या हो जाएगी, टोटल तो मेरे पास में थर्टी एट थे, अब थर्टी एट में से मैंने सेवन को माइनस कर दिया तो मेरा आंसर आ गया, ओके। और आपसे पूछा गया था थर्टी एट पी और इसका आंसर है थर्टी वन, ठीक है बच्चों, ओके क्लियर। इसका आंसर क्या आ गया आपके पास में, थर्टी वन, ओके। चलिए क्लियर, ओके बेटा।